हेलो स्टूडेंट्स, मैं वीरेंद्र भदौरिया और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel creating mathematicians. Students, आज के लेक्चर में हम 2dimensional coordinate के बहुत ही important topic pair of straight lines पर डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि ये टॉपिक पहले यूपी बोर्ड के सिलेबस में था, लेकिन 8-10 साल पहले इसको यूपी बोर्ड के सिलेबस से हटा दिया गया था, लेकिन TGT/PGT के सिलेबस में ये आज भी है और TGT/PGT में इससे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आज के लेक्चर में स्टूडेंट्स मैंने अभी तक TGT/PGT में आए हुए सारे क्वेश्चंस को कवर किया है। अगर आप ये लेक्चर पूरा देखते हैं तो मैं आपको आश्वस्त करता हूं कि इसके बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, द इक्वेशन। देखिए आपको ये एक सेकंड डिग्री की इक्वेशन दी गई है। ये कहा गया है कि रिप्रेजेंट करती है पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को, तो के की वैल्यू क्या होगी। देखिए मैं यहाँ पे इसका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपको बता देता हूँ। क्वेश्चन वाइज मैं आपको यहाँ पर पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करता हुआ चलूंगा। तो देखिए यहाँ पर सेकंड डिग्री की जो इक्वेशन होती है उसकी जनरल फॉर्म जो होती है वो a x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero ये होती है। अब ये इक्वेशन जो है वो pair of straight line, circle, parabola, ellipse, hyperbola किसी को भी रिप्रेजेंट कर सकती है। तो अगर ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करेगी तो उसके लिए यहाँ पर कंडीशन है कि डेल्टा इस इक्वेशन का डिस्क्रिमिनेंट बताया गया, delta equal to A B C plus two F g h minus A F square minus B g square minus C h square. इस सेकेंड ऑर्डर की डिग्री की जो, उम, इक्वेशन है उसका डिस्क्रिमिनेंट ये होता है। अब अगर इस डेल्टा की वैल्यू जीरो है तो ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन होगा, और अगर जीरो नहीं है तो सर्किल, पैराबोला, इलिप्स, हाइपरबोला में कुछ भी होगा, फिर उसमें भी अलग-अलग कंडीशंस होती हैं। स्टूडेंट्स, इस पूरे मैटर के ऊपर मैंने एक बहुत ही अच्छा वीडियो अपलोड किया है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसको आप देखिए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ये कहा गया है कि ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को शो करता है, तो यानी कि इस डेल्टा की वैल्यू इक्वल टू हम जीरो के रख देंगे तो हमको के की वैल्यू जो है वो प्राप्त हो जाएगी। अब स्टूडेंट्स आप यहाँ पर ए बी सी और एफ जी एच की वैल्यू इस इक्वेशन से निकाल लेंगे, इससे कंपेयर करके। तो देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट थ्री है और एक्स स्क्वायर कॉफिशिएंट ए है यहाँ पर, तो ए इक्वल टू थ्री हो जाएगा। टू एच इक्वल टू देखिए यहाँ पे सेवन है तो h equal to seven by two हो जाएगा, और बी वाई स्क्वायर इसको कंपेयर करेंगे तो बी इक्वल टू टू हो जाएगा। टू जी इक्वल टू देखिए फाइव है तो g equal to five by two हो जाएगा। Two f equal to five है तो f equal to five by two हो जाएगा, और सी की जगह देखिए यहाँ पर के है तो सी इक्वल टू के हो जाएगा। अब आप यहाँ पर ये सारी वैल्यूज इसमें रख के इसको सॉल्व कर लेंगे तो डेल्टा की वैल्यू जो है वो 25 के माइनस फिफ्टी आ जाएगी और इसको इक्वल टू हम जीरो के रख देंगे तो इससे के की वैल्यू जो है वो टू आ जाएगी। ये कैलकुलेशन देखिए आप खुद करिएगा। इस तरह के कैलकुलेशन करके मैं वीडियो को लंबा भी नहीं बनाना चाहता हूँ, ना ही आपका समय बर्बाद करना चाहता हूँ। तो के की वैल्यू टू हो जाएगी, ऑप्शन बी इसका जो है वो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इफ यहाँ पर देखिए सेकंड डिग्री की इक्वेशन दी गई है, रिप्रेजेंट पैरेलल लाइंस कहा गया है। तो इसके लिए देखिए स्टूडेंट्स कंडीशन है कि अगर इसके द्वारा जो दो लाइन रिप्रेजेंट हो रही हैं वो अगर पैरेलल है तो कंडीशन है यहाँ पे हमारी H square equal to A B and A F square equal to B G square. ये पैरेलल होने की कंडीशन है दो लाइन के, और अगर दो लाइन परपेंडिकुलर हैं तो उसकी condition A plus B equal to zero है। ये अभी आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में लागू होगी। तो फिलहाल यहाँ पे पैरेलल लाइंस दी गई हैं, तो देखिए यहाँ पे ये कंडीशन हमारी दी गई है। अब अगर आप इसमें देखेंगे तो यहाँ पे एक कंडीशन कोई भी हमें नहीं दिख रही है, तो इस क्वेश्चन में लोग बहुत गलती कर देते हैं, तुरंत नन ऑफ these answer दे देते हैं। लेकिन अब यहाँ पे करना क्या है इसको आप समझिएगा। तो यहाँ पर दो कंडीशंस हैं, तो इन दोनों को ही फॉलो करते हुए हम एक यहाँ पे नई कंडीशन बनाएंगे। तो ये जो हमारा A F square equal to B G square है, इसमें हम दोनों साइड बी से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो A B F square equal to ये बी स्क्वायर जी स्क्वायर हो जाएगा। और इस ए बी को हम यहाँ पे इस पहली कंडीशन से एच स्क्वायर लिख लेंगे, तो देखिए यहाँ पे हमको क्या मिल जाएगा, H square F square equal to B square G square. अब हम दोनों का रूट ले लेते हैं तो H F equal to B G आ जाएगा। तो H F equal to B G ये भी हमारी एक कंडीशन हमको प्राप्त हो गई पैरेलल लाइंस के लिए, बट मेन हमारी जो कंडीशन है वो यही कंडीशंस हैं। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो हमारा यहाँ पे दिया गया है कि ये जो हमारा सेकंड डिग्री की इक्वेशन है represent a pair of perpendicular straight line. तो देखिए pair of perpendicular straight line, इसके लिए कंडीशन मैंने बताई कि a plus B equal to zero है। तो a देखिए यहाँ पर ट्वेल्व है और b देखिए यहाँ पे वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट है, ये माइनस पी है, इक्वल टू जीरो। इससे हमको p की वैल्यू जो है वो ट्वेल्व मिल जाएगी। तो p की वैल्यू तो आ गई। तो देखिए यहाँ पे ये तीन ऑप्शंस हैं जिसमें p की वैल्यू ये दी गई है, लेकिन अब इसमें से कौन सा सही है उसके लिए हमको q की वैल्यू और निकालनी पड़ेगी। तो उसकी वैल्यू देखिए हम कहाँ से प्राप्त करेंगे, इसके लिए अब देखिए इस बात को हम यूज करेंगे कि ये जो है वो हमारा पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन भी है, परपेंडिकुलर तो है ही है, उसके लिए हमने ये कंडीशन यूज कर ली। अब ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन भी है, तो इसके लिए हम इस कंडीशन को यूज करेंगे जो डेल्टा है, हम यहाँ पर डेल्टा निकालेंगे और उसको बराबर जीरो के रख देंगे क्योंकि ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है। तो जब हम डेल्टा निकालेंगे और उसको बराबर जीरो के रख देंगे तो हमको यहाँ पर देखिए पी और क्यू में एक इक्वेशन प्राप्त होगी। तो उसमें भी जब हम इस p की वैल्यू 12 रख देंगे तो फाइनली वो इक्वेशन q में बचेगी। तो वो इक्वेशन क्या बचेगी, मैं यहाँ पे वो सीधे लिख देता हूँ six Q square plus sixty three Q minus sixty nine equal to zero. मैं प्रोसेस एक बार फिर से बोल दे रहा हूं, मैंने बताया कि ये नाइन्थ टेंथ क्लास लेवल के कैलकुलेशंस मैं यहां पर नहीं करूंगा। इसमें आप A B C F G H की वैल्यू इससे रख देंगे और उसमें जब आप यहाँ पे रखेंगे तो पी और क्यू दिखेंगे उसमें, तो पी की वैल्यू ये भी 12 आप रख देंगे। तो फाइनली जब इक्वल टू जीरो लेके इसको सॉल्व करेंगे तो ये इक्वेशन प्राप्त हो जाएगी। अब इसके बाद इसको भी जब आप फैक्टर करके सॉल्व कर लेंगे तो क्यू की वैल्यू 1 और minus twenty three by two आ जाएगी। बट यहाँ पे ऑप्शन में क्यू की वैल्यू केवल 1 दी गई है, तो P की वैल्यू ये 12 और Q की वैल्यू 1 हम लेके आंसर ऑप्शन सी जो है वो सही कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, इक्वेशन एक दी गई है हमको, ये रिप्रेजेंट करती है पैरेलल लाइंस को, तो h प्लस एफ की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए यहाँ पे पैरेलल लाइंस को करती है, तो यही कंडीशन जो मैंने ऊपर बताई इसको हम यहाँ पर यूज करेंगे। H square equal to A B होगा, तो देखिए h यहाँ पर h है, a 9 है एक्स स्क्वायर का कॉफिशियंट और b वाई स्क्वायर का कॉफिशियंट होता है, ये 4 होगा। तो h square equal to nine into four, तो ये thirty six, h equal to six आ जाएगा। अब हम इस दूसरी condition A F square equal to B G square को यूज करेंगे, तो A F square equal to B G square ये हमने लिख लिया, ए वही नाइन, एफ एफ है तो यहाँ पे एफ स्क्वायर, देखिए एफ यहाँ पे एफ है, तो nine F square equal to जो है बी जी स्क्वायर, बी यहाँ पर 4 है और जी देखिए यहाँ पे टू जी सिक्स है तो जी थ्री होगा। तो इसमें यहाँ पे अब हम इसको रख के जब सॉल्व करेंगे तो एफ की वैल्यू 2 आ जाएगी। एच प्लस एफ हमको यहाँ पे निकालना है, तो H plus F equal to eight आ जाएगा, ऑप्शन सी जो है वो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, distance between the pair of straight lines this is, यहाँ पे हमें दो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है। देखिए मैं आपको बता दूं कि लाइंस जो हैं वो यहाँ पर इस तरीके की इंटरसेक्टिंग भी हो सकती हैं या इस तरीके की पैरेलल भी हो सकती हैं। अगर ये सेकंड डिग्री की इक्वेशन है तो वो किसी भी तरीके के लाइंस को शो कर सकता है। तो यहाँ पर लेकिन कहा गया है कि पैरेलल लाइंस होंगी उनके बीच की डिस्टेंस निकालनी है, क्योंकि डिस्टेंस जो है वो पैरेलल लाइंस के बीच की ही कही जाएगी। तो उसके लिए यहाँ पे फार्मूला है, ये मैंने लिख दिया है, इसमें आप केवल बस सीधे इनकी वैल्यूज रख लेंगे। तो g देखिए यहाँ पर टू जी एक्स, जी के कॉफिशिएंट का हाफ यहाँ पे ये 2 हो जाएगा, तो ये 2 का स्क्वायर ये 4 हो गया, माइनस ए सी, ए देखिए एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट 1 है, सी कांस्टेंट देखिए ये भी 1 है, तो 1 into one upon A into A plus B, A जो है वो 1 है और फिर अंदर 1 और प्लस बी वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट होता है तो ये 2। आप बस इसको सॉल्व कर लेंगे तो इसका आंसर 2 आ जाएगा, ऑप्शन सी सही होगा।
ऐसे ही स्टूडेंट्स अब देखिए कि नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे the point of intersection of two lines given by this equation इस हमें इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना है। तो देखिए जैसा मैंने बताया पैरेलल लाइंस अगर हैं तो उनके बीच की डिस्टेंस पूछी जाएगी और अगर इंटरसेक्टिंग लाइन है तो उनका इंटरसेक्शन भी पूछा जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इंटरसेक्टिंग लाइंस होंगी, उनका इंटरसेक्शन पॉइंट पूछा गया है। तो देखिए इंटरसेक्शन पॉइंट ये है, इसको आप लर्न कीजिएगा और यहाँ पे इन सब की वैल्यू आप H F B G A B C जो भी आ रहे हैं यहाँ पे, इनकी वैल्यू रख के इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो ये वन बाई थ्री और minus one by three answer आएगा। मैंने इसको सॉल्व नहीं किया है स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैं कॉन्सेप्ट पे ज़्यादा ध्यान देना चाहता हूँ, कॉन्सेप्ट थ्योरी आपको क्लियर होगी तो आप इस तरह के कैलकुलेशन बहुत ईजिली कर लेंगे। तो यहाँ पर जब आप देखेंगे तो ऐसा कोई भी ऑप्शन यहाँ पे नहीं है, तो नन ऑफ these यहाँ पर इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if the slope of one of lines represented by this, देखिए यहाँ पे अब ये a x square plus two h x y plus b y square equal to zero, यहीं तक का टर्म दिया गया है। उसके आगे जो होते हैं two g x two f y plus c, वो टर्म्स यहाँ पे नहीं है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर केवल ये एक्स स्क्वायर का, एक्स वाई का और वाई स्क्वायर का टर्म है तो ये ओरिजिन पर इंटरसेक्ट होने वाला पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन होता है, जिसमें कि केवल यही तीन टर्म होते हैं। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। और बाकी जो, अ, जिसमें छह टर्म आएंगे, मतलब इस तरह की इक्वेशन वाला, तो वो ऐसा हो सकता है कि इंटरसेक्शन उसका जो है वो ओरिजिन के अलावा कहीं हो या पैरेलल हो सकता है। तो अब देखिए इसमें यह कहा गया है कि एक की स्लोप जो है वो देखिए, if the slope of one of lines represented, इसके द्वारा जो दो लाइन रिप्रेजेंट हो रही है उसमें एक की स्लोप जो है वो स्क्वायर है दूसरी लाइन के स्लोप के, यानी कि m1 इक्वल टू अगर हम m मान लें तो m2 equal to m square हो जाएगा। अब हमें वैल्यू ऑफ a यहां पर निकालनी है जो कि एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट है। तो देखिए यहां पर जो हम फार्मूले यूज करेंगे वो सम ऑफ स्लोप्स, जो दो लाइन रिप्रेजेंट हो रही हैं उनका स्लोप का सम क्या होगा और उनका प्रोडक्ट क्या होगा, इसके लिए फार्मूला है minus two h upon b, ये सम ऑफ स्लोप्स होता है, और ए अपॉन बी ये प्रोडक्ट ऑफ स्लोप्स होता है। तो अब यहाँ पे देखिए ये जो हमको गिवन है उसके अकॉर्डिंग हमने m1 m और m2 m स्क्वायर मान लिया है, तो m1 प्लस m2 हमारा जो हो जाएगा वो m plus m square equal to ये minus two h upon b जब हम रखेंगे देखिए तो माइनस टू एच ये हमारा प्लस का सिक्स हो जाएगा और अपॉन बी, बी जो है वो वन है तो ये सिक्स आ जाएगा। इसमें आप एच और बी की वैल्यू रख दीजिएगा। तो इसमें देखिए कि m में एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमको प्राप्त हो रही है, इसको जब हम सॉल्व कर लेंगे तो m की वैल्यू टू और माइनस थ्री हमको मिल जाएगी। अब हम आते हैं इस पर, m1 m2 equal to a upon b है, तो m1 की वैल्यू m और m2 की वैल्यू m स्क्वायर ये हम रख देते हैं equal to a upon b।
तो देखिए यहाँ पर a upon b, a a है और b जो है वो वन है, तो ये इक्वल टू ए आ जाएगा, यानी कि m क्यूब इक्वल टू जो है वो a आ जाएगा। इससे आप देखिए यहाँ पे हमको a की जो वैल्यू प्राप्त होनी है, a की वैल्यू देखिए यहाँ पे m की वैल्यू जो हम टू लेंगे तो a equal to m cube, two का क्यूब एट आ जाएगा, और जब हम माइनस थ्री लेंगे तो माइनस थ्री का क्यूब करेंगे तो ये माइनस का ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। तो then the value of A R, यहाँ पे इसीलिए ए आर मतलब दो वैल्यू दी गई हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, एट और माइनस ट्वेंटी सेवन इसका आंसर आएगा। Next question, if the sum of the slopes of lines this, देखिए यहाँ पे इसके द्वारा फिर से ये यही ओरिजिन पर इंटरसेक्ट होने वाला ये पेयर ऑफ Straight Line है, तो इसके द्वारा जो दो लाइंस रिप्रेजेंट हो रही हैं उनकी स्लोप्स का सम जो है is four times their product, यानी कि स्लोप्स अगर हम m1 और m2 मान लें तो m1 प्लस m2 जो है वो इनके प्रोडक्ट का फोर टाइम्स है, तो four into M one M two हो जाएगा। The value of lambda is, हमको लैम्डा की वैल्यू निकालनी है, तो देखिए m1 प्लस m2 जो है वो minus two h upon b होता है, ये मैंने ऊपर लिखा ही है, तो माइनस टू एच जो है वो टू लैम्डा हो जाएगा अपॉन बी, बी देखिए यहाँ पे माइनस सेवन है, equal to four M one M two equal to A upon B, तो ए अपॉन बी, ए देखिए यहाँ पर वन है और बी जो है वो माइनस सेवन है, तो ये माइनस सेवन नीचे आ जाएगा। तो अब हम इसको जब सॉल्व कर लेंगे पूरा कैंसिलेशन करके, तो हमको यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी, ये माइनस माइनस सेवन कैंसिल हो जाएगा पूरा। स्टूडेंट्स यहाँ पर माइनस टू एच है तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये प्लस का टू लैम्डा आ जाएगा, तो फाइनली लैम्डा की वैल्यू जो है वो टू प्राप्त हो जाएगी, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, area of triangle formed by the lines. देखिए यहाँ पे फिर से यही ओरिजिन पर इंटरसेक्ट होने वाला पेयर ऑफ Straight Line है, तो एक लाइन ये हो गई, एक लाइन ये हो गई, and line y equal to nine. देखिए y इक्वल टू नाइन इस तरीके की कोई भी लाइन है, यहाँ पे वैसे y इक्वल टू लाइन जो है वो x एक्सेस के पैरेलल इस तरीके की कुछ होगी। तो यहाँ पे अब हमें इस ट्रायंगल का एरिया जो है वो हमको निकालना है। तो अब इसके लिए भी देखिए यहाँ पे फार्मूला है, ये a x square plus two h x y plus b y square equal to pair of straight line हो गया ये, और लाइन हम ले लेते हैं L x plus M y plus N equal to zero. तो यहाँ पर जब हम इसको इससे कंपेयर करेंगे तो देखिए एल जो है वो हमारा एक्स का कॉफिशिएंट है तो वो जीरो हो जाएगा, एम जो है वो हमारा y का कॉफिशिएंट है तो वो वन हो जाएगा और n जो है वो कांस्टेंट है तो नाइन जब इधर लाएँगे तो n इक्वल टू ये माइनस नाइन हो जाएगा। तो एल एम एन की वैल्यू आप यहाँ पर जो भी फार्मूला बताया गया इसमें ये रखेंगे और ए बी सी जो आ रहा है, ए बी और एच जो आ रहा है वो ए यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट एटीन हो जाएगा, बी वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट देखिए वन हो जाएगा और एच जो है वो इसको जब कंपेयर करेंगे तो टू एच नाइन है माइनस नाइन, तो h equal to minus nine by two. ये सारी वैल्यूज आप यहाँ पे एल एम एन की और ए बी एच की इसमें जब इसको रख के सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर ट्वेंटी सेवन बाई फोर आ जाएगा। स्टूडेंट्स यहाँ पे ये क्वेश्चन जो है वो कभी TGT/PGT में नहीं आया है, बट मुझे आपको पूरा कॉन्सेप्ट यहाँ पे इस चैप्टर का क्लियर करना था तो मैंने एक क्वेश्चन ये एरिया का भी रखा है। इसके अलावा आप जो भी क्वेश्चंस देख रहे हैं वो TGT/PGT में कहीं ना कहीं आए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत ही स्पेशल क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चन, जैसे ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी इसी टाइप का क्वेश्चन है, ये पीजीटी में आया है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, if the lines joining the origin to the points of intersection of line this with circle this। देखिए ये circle x square plus y square equal to one, ये सेंटर इसका जीरो जीरो और रेडियस इसकी वन होगी, तो इस तरीके का कुछ सर्किल होगा। और ये जो लाइन है y is equal to m x plus one, ये हमारी एक लाइन दी गई है। इनके इंटरसेक्शन पॉइंट को जो है ओरिजिन से मिलाने वाली लाइन, यानी कि ये एक pairofstraightlines बन जाएगा। ये जो है वो परपेंडिकुलर है, इनके बीच का एंगल जो है वो 90 डिग्री है। तो यहाँ पर कौन सी कंडीशन, मतलब कि m की वैल्यू क्या होगी, ये हमें बतानी है। तो देखिए यहाँ पर इसका प्रोसेस जो है वो बहुत स्पेशल प्रोसेस है, इसको आप समझिएगा कि ये जो pairofstraightlines है ये ओरिजिन से जाने वाला है। तो पीछे अभी मैंने क्वेश्चंस में आपको बताया था जो ओरिजिन से जाने वाला pairofstraightlines होता है उसकी equation a x square plus two h x y plus b y square equal to zero होती है। उसमें आगे एक्स का, वाई का और कांस्टेंट का टर्म नहीं होता है, केवल यही तीन टर्म सेकंड ऑर्डर वाले होते हैं। देखिए एक्स स्क्वायर पावर टू है, एक्स इंटू वाई, एक एक्स की एक वाई की, दो पावर हो गई और वाई स्क्वायर इसकी। तो ये यहाँ पर पूरा का पूरे इक्वेशन में सेकंड ऑर्डर के टर्म होते हैं। तो करना क्या होता है, इस pairofstraightlines की इक्वेशन निकालने के लिए हम यहाँ पर कर्व की इक्वेशन को जो है वो पूरे कर्व की इक्वेशन को सेकंड ऑर्डर की इक्वेशन बनाते हैं। तो अब देखिए ये x square plus y square ये तो सेकंड ऑर्डर का है, यहाँ पे ये वन जो है इसको हम जीरो ऑर्डर का कहेंगे, इस वन को जीरो ऑर्डर कहेंगे। अगर x होता तो x वन ऑर्डर का होता, y अगर होता तो वो वन ऑर्डर का होता।
लेकिन जो है वन है वो ज़ीरो ऑर्डर का है। तो अब जो भी है इस वन की वैल्यू हम यहाँ पे इस लाइन की इक्वेशन से निकालेंगे तो वन की वैल्यू जो है वो y माइनस एम एक्स आएगी, वो यहाँ पर इस वन की वैल्यू हम रख देंगे y माइनस एम एक्स। लेकिन अब यहाँ पर देखिए कि ये ज़ीरो ऑर्डर का है तो केवल y माइनस एम एक्स रखने से काम नहीं चलेगा, इस वन को हम वन का स्क्वायर मान लेते हैं और इसका स्क्वायर रख देंगे। अब जब हम इसका स्क्वायर करेंगे तो सारे टर्म सेकेंड ऑर्डर के प्राप्त हो जाएंगे। अब आप ये तरीका समझ चुके होंगे कि कैसे हम पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन निकालेंगे। तो कुल मिला के करना क्या होता है कि यहाँ पर वन की वैल्यू जो है वो निकाल के लाइन की इक्वेशन से कर्व की इक्वेशन में रखनी होती है। अगर मान लीजिए कि यहाँ पर x होता तो उसको हम x इंटू वन लिखते और वन की वैल्यू केवल y माइनस एम एक्स रखते, तो x into y minus m x करने पे हमको सेकेंड ऑर्डर मिल जाता, तब हमें ये स्क्वायर ना करना पड़ता। तो अब देखिए ये आ जाएगा x square plus y square equal to y square plus m square x square minus two m x y. इन सबको एक तरफ ले आते हैं तो हमारी इक्वेशन बन जाएगी x square one minus m square plus two m x y. Y square देखिए यहाँ पे कैंसिल हुआ जा रहा है, इक्वल टू जीरो। तो फाइनली ये इस पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन आ गई। अब इसके बीच का एंगल जो है वो 90 डिग्री दिया गया है। तो कंडीशन आपने परपेंडिकुलर की कंडीशन पीछे देखी कि a plus b equal to zero होता है, यानी कि एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के कॉफिशिएंट्स का सम जीरो होता है। तो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट यहाँ पे वन माइनस एम स्क्वायर है और वाई स्क्वायर का टर्म है ही नहीं तो उसका कॉफिशिएंट जीरो माना जाएगा, इक्वल टू जीरो। इससे हमको m square equal to one मिल जाएगा। तो m square equal to one यानी कि m equal to plus minus one आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन ये भी है। देखिए, the pair of lines joining the origin to the points of intersection of the curves this and this will be at right angle to each other, then ये कौन सी कंडीशन सही है ये हमको बतानी है। तो देखिए अब यहाँ पे इस क्वेश्चन और इस क्वेश्चन में अंतर क्या है कि यहाँ पर इंटरसेक्शन पॉइंट जो था वो एक कर्व और एक लाइन का था, यहाँ पर दोनों ही कर्व हैं। जैसे एक कर्व ये है मान लेते हैं और एक कर्व ये है, इन दोनों के इंटरसेक्शन पॉइंट को ओरिजिन मान लेते हैं, ये है ओरिजिन से मिलाने वाली लाइंस जो हैं वो परपेंडिकुलर हैं। यहाँ पर 90 डिग्री इनके बीच का एंगल है। तो परपेंडिकुलर के लिए कंडीशन तो हम वही यूज करेंगे, a plus b equal to zero. But यहाँ पर ये जो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है इसकी इक्वेशन निकालने का तरीका क्या हो जाएगा उसको आप समझिएगा। जैसे इसमें मैंने बताया कि अगर एक लाइन है तो उसकी इक्वेशन से वन की वैल्यू जो है हमको कर्व की इक्वेशन में रखनी है, लेकिन यहाँ पर दोनों ही कर्व हैं। तो है क्या कि जब दोनों ही कर्व हैं तो हमें यहाँ पर इन दोनों ही कर्व की हेल्प से एक ऐसी इक्वेशन निकालनी होगी जिसमें कि केवल जो है वो सेकंड ऑर्डर के टर्म हो, जैसा कि हमने यहाँ पर किया था, क्योंकि सेकंड ऑर्डर के ही टर्म होते हैं ओरिजिन से जाने वाली लाइन में। ये जो है वो ओरिजिन से जाने वाला पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन होगा, तो इसमें केवल एक्स स्क्वायर का, वाई स्क्वायर का और एक्स इंटू वाई का ही टर्म होगा। तो यहाँ पर अब देखिए इस इक्वेशन में ये जो है वो टू जी एक्स, ये फर्स्ट ऑर्डर का टर्म है, और इसमें ये देखिए टू जी डैश एक्स, ये भी फर्स्ट ऑर्डर का टर्म है। इसके अलावा सारे टर्म जो हैं वो सेकंड ऑर्डर के हैं। तो हमें यहाँ पर इन दोनों टर्म्स को हटाना होगा। तो हम करेंगे क्या कि इस इक्वेशन वन में देखिए जी डैश का मल्टीप्लाई कर दें तो ये two g g dash x आ जाएगा, और इस इक्वेशन टू हम मान लेते हैं इसको, इसमें जी का मल्टीप्लाई कर दें तो two g g dash x ये भी आ जाएगा। फिर हम इन दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट अगर कर देंगे तो ये एक्स का टर्म कैंसिल हो जाएगा, तो जो टर्म्स हमारे बचेंगे देखिए इधर ये तीन टर्म्स और ये तीन टर्म्स वो हमारे सेकेंड ऑर्डर के ही होंगे। तो बात आप समझ चुके होंगे। तो देखिए यहाँ पे वन इंटू जी डैश, इस इक्वेशन में जी डैश का मल्टीप्लाई और इस इक्वेशन में जी का मल्टीप्लाई करके जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये काम आप बहुत इजीली कर लेंगे। तो देखिए ये टर्म कैंसिल हो जाएगा। तो अब गौर कीजिए आप कि केवल सेकंड ऑर्डर के टर्म्स बचेंगे। तो अब इसमें एक्स स्क्वायर कॉमन ले लिया, ये आ गया हमारा, एक्स वाई कॉमन ले लिया टू एक्स वाई, तो हमारा ये टर्म आ जाएगा, और इसमें वाई स्क्वायर कॉमन लेंगे तो ये टर्म आ जाएगा। अब ये जो हमको प्राप्त हुआ ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन होगी। तो आप मेथड समझ गए होंगे कि कैसे जब दो कर्व दिए जाएंगे तो हम पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन निकालेंगे। अब देखिए ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन जो है वो राइट एंगल पे है, तो ये एक्स स्क्वायर का coefficient a plus b equal to zero ये कंडीशन होती है, और वाई स्क्वायर के कॉफिशियंट का सम जो है वो जीरो होता है। तो दिस प्लस दिस हमने जीरो रख दिया, फिर जी डैश वाले एक साथ ले लिया, ये a plus b into g dash, ये दोनों उधर ट्रांसफर करके एक साथ लिख लिया, जी कॉमन ले लिया, तो ये हमारी कंडीशन आ गई। तो इस तरीके से हमको ये कंडीशन जो है वो प्राप्त हो गई। ऑप्शन ए जो है वो सही होगा। Next question, if one of the lines of the pair, देखिए एक पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है, फिर वही ये ओरिजिन से जाने वाला पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है, ओरिजिन से ही ये पास होगा। तो इसमें कहा गया है bisects the angle between positive direction of the axis. देखिए पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ द, मतलब ये पॉजिटिव एक्सेस जो है वो ये है हमारे, इसमें एक लाइन जो है, जो दो लाइन इस पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन के द्वारा शो हो रही है, उसमें एक लाइन जो है वो इनके बीच के एंगल को जो है वो बाइसेक्ट करती है, यानी कि इस तरीके से ये 45 डिग्री के एंगल पर जाती है। तो इस लाइन की इक्वेशन जो है ये y is equal to m x होती है, ओरिजिन से जाने वाली लाइन की इक्वेशन m tan forty five ये वन हो जाएगा, तो y इक्वल टू एक्स जो है वो हमको एक लाइन जो है वो प्राप्त हो जाएगी, दो लाइन में से एक लाइन प्राप्त हो गई। तो यहाँ पे हमको ए बी एच में रिलेशन जो है वो पता करना है। तो अब हम करेंगे क्या कि ये y equal to x इन दो में से एक लाइन है तो ये इसको सेटिस्फाई करेगी, इसको हम इस पे सेटिस्फाई करा देते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या आ जाएगा, a x square plus two h x, y की जगह हम x रख देते हैं और प्लस ये b x square equal to zero आ जाएगा। एक्स स्क्वायर देखिए यहाँ पर इसमें कॉमन आके उधर चला जाएगा तो जीरो कुल मिला के की तरफ जीरो हो जाएगा, तो a plus two h plus b बराबर जीरो आ जाएगा। इससे हमको कंडीशन मिल जाएगी a plus b equal to minus two h. Option C जो है वो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ये PGT TGT दोनों में आया है। तो एक हमको ये इक्वेशन दी गई है और ये क्या रिप्रेजेंट करती है ये हमको बताना है। तो देखिए यहाँ पर हम इसको सॉल्व करेंगे। अभी तो देख के हम कुछ नहीं आइडिया लगा सकते हैं कि ये क्या होगी, तो इसको पूरा सॉल्व करना पड़ेगा हमें। तो इसमें यहाँ पे हम एक ये रूट का टर्म जो है इसको उधर उठा के ले गए, ट्रांसफर कर दिया, फिर स्क्वायरिंग बोथ साइड किया। तो देखिए अभी हम जब स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे तो अभी भी एक रूट का टर्म ये बचेगा। सारे टर्म्स एक तरफ कैंसिलेशन के बाद ये रूट का टर्म एक तरफ करके अगेन स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे तो जाके हमारे ये दोनों रूट के टर्म्स हटेंगे। कैलकुलेशन है ये, लेकिन आपके लिए ये इजी होगा, आप इसको देख लीजिएगा, मैंने पूरा सॉल्व कर लिया है। तो फाइनली सॉल्व करके ये y square equal to zero हमको इक्वेशन प्राप्त हो जाएगी। अब ये किसकी इक्वेशन है, circle, pair of straight line, parabola, ellipse, इसमें किसकी इक्वेशन है? तो इसके लिए चेक करने का तरीका जो मैंने बताया कि आपको डेल्टा की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। डेल्टा की वैल्यू मैंने शुरुआत में आपको ये बताई थी। तो इसमें यहाँ पे अगर आप गौर करेंगे तो ये बी वाई स्क्वायर मतलब बी जो है वो वन है, इसके अलावा A C F G H सब कुछ जीरो है। तो आप यहाँ पर जब A B C F G H सबकी वैल्यू रखेंगे तो डेल्टा की वैल्यू हमको ये जीरो प्राप्त हो रही है। तो इससे हमको ये पता चलता है कि ये जो लाइन हमको मिल रही है वो पेयर ऑफ Straight लाइन की इक्वेशन है। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the angle between straight lines represented by this. देखिए ये है तो हमारा ओरिजिन से जाने वाला पेयर ऑफ Straight लाइन है, ये इनके बीच का एंगल निकालना है। लेकिन यहाँ पे मैं जो आपको फार्मूला बता रहा हूँ, tan theta equal to two under root h square minus A B upon A plus B, mod ले लेते हैं, मतलब कि टेन थीटा की वैल्यू पॉजिटिव हमें लेनी है। वो केवल इसी पेयर ऑफ Straight लाइन के लिए नहीं है। अगर ऐसा पेयर ऑफ Straight लाइन भी है जो कि ओरिजिन पर इंटरसेक्ट नहीं हो रहा है, यानी कि उसमें आगे जो है वो एक्स वाई और कांस्टेंट के भी टर्म है, तो भी हम इसी फार्मूले को यूज करेंगे कैसा भी पेयर ऑफ Straight लाइन हो, क्योंकि इसमें देखिए फार्मूले में ए बी और एच आ रहा है, तो ए बी एच वो जो है हमें इन्हीं स्क्वायर वाले टर्म से ही मिल जाता है, तो हमें आगे के टर्म्स की जरूरत भी नहीं होती है। तो जैसा भी पेयर ऑफ Straight लाइन हो हम इसी फार्मूले को यूज करेंगे। तो देखिए आप यहाँ पे इजिली ए बी एच की वैल्यू इसमें से उठा के यहाँ पर रख देंगे तो tan theta equal to solve करने पे मॉड माइनस वन आएगा, बट मॉड है तो यहाँ पे इसकी वैल्यू प्लस वन ले लेंगे तो इससे theta equal to forty five degree आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the pair of straight lines, दो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस दी गई हैं हमको यहाँ पे, be such that their pair जो है, ईच पेयर जो है वो bisects the angle between the other pair, यानी कि ये दोनों ही जो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है ये एक दूसरे के जो है वो एंगल बाइसेक्टर हैं। अब इस बात को आप समझिए कि ये एंगल बाइसेक्टर होता क्या है और इसकी इक्वेशन क्या होती है। जैसे कि देखिए यहाँ पे मैं एक पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन लेता हूँ, मान लीजिए कि ये एक लाइन है और एक लाइन ये है। देखिए ये ओरिजिन से जाने वाली पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है तो मैंने ओरिजिन से ही जाने वाली पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन दी है, ली है। तो इसमें देखिए एक एंगल इस पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन के बीच का ये है और एक एंगल आप गौर कीजिए कि ये एंगल एक है, ये और ये आमने सामने के बराबर होंगे। तो इनको बाइसेक्ट करने वाला, यानी कि ये जो एंगल है इसको बाइसेक्ट करने वाला एक लाइन देखिए जैसे ये हो गई, ऐसे ही ये जो एंगल है इसको बाइसेक्ट करने वाली एक लाइन ये हो गई। तो ये जो डॉटेड हमने लाइन दो ली है इनसे भी एक पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन बनना है। तो ये जो है वो इस given pair of straight line का जो है वो angle bisector pair of straight line कहलाएगा। तो अब इसकी इक्वेशन जो given pair of straight line थी इसकी इक्वेशन तो a x square plus two h x y plus b y square equal to zero होती है, ये आप जानते ही हैं। अब इसके जो angle bisector pair of straight line है जो मैंने ये डॉटेड लाइन से लिया है, इसकी इक्वेशन देखिए क्या होती है, x square minus y square upon a minus b equal to x y upon h. तो इतनी बात आप क्लियर करने के बाद अब इस क्वेश्चन को देखिए कि ये दोनों एक दूसरे के एंगल बाइसेक्टर हैं, ये बात यहाँ पे कही गई है। तो हम करेंगे क्या कि इसका एंगल बाइसेक्टर निकालेंगे और वो जो है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसके बराबर होगा, तो हमें एक ही पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की दो इक्वेशन प्राप्त होंगी। तो हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे उनके कॉफिशिएंट्स को। इस पूरी वर्किंग को आप समझिए क्या होगी यहाँ पे। तो हम इसका पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन निकालते हैं, equation of pair of straight line of, मैं लिखे देता हूं इसका x square minus two p x y minus y square equal to zero. तो देखिए इसका हो जाएगा x square minus y square upon a minus b, a one है बी माइनस वन है तो वन माइनस माइनस ये प्लस वन हो जाएगा equal to x y upon h. H जब यहाँ पे टू एच एक्स वाई से कंपेयर करेंगे तो ये माइनस पी आ जाएगा।
तो फाइनली यहाँ पे हमको इक्वेशन मिल जाएगी, क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये हमको मिल जाएगी P x square plus two x y minus P y square equal to zero. तो हमें इस जो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन था इसकी angle bisector pair of straight line की इक्वेशन ये प्राप्त होगी, बट अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो है वो इसके बराबर होगी। तो यहाँ पर इसको भी मैं लिख लेता हूँ, x square minus two q x y minus y square बराबर जीरो। अब यहाँ पे ये दोनों जो हैं वो एक ही पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को शो कर रहे हैं, तो अब हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे। अब कंपेयरिंग कैसे होगी इसको आप समझिए। पहली इक्वेशन से एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट अपॉन दूसरी इक्वेशन से एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट, तो देखिए ये पी अपॉन वन हो जाएगा, इक्वल टू पहली इक्वेशन से एक्स वाई का कॉफिशिएंट अपॉन दूसरी इक्वेशन से वाई एक्स वाई का कॉफिशिएंट, तो ये टू अपॉन जो है वो टू क्यू हो जाएगा, माइनस का टू क्यू इक्वल टू ऐसे ही पहले इक्वेशन से वाई का कॉफिशिएंट वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट अपॉन दूसरी इक्वेशन से वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट। तो ये तरीका है कंपेयर करने का, और कंपेयरिंग तब की जाती है जब एक ही लाइन की दो इक्वेशन प्राप्त हो या एक ही पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की दो इक्वेशन प्राप्त हो। तो अब देखिए यहाँ पे हमें तीनों लेने की जरूरत नहीं है, केवल हम ये दो शुरू के रेशियो ले लेते हैं, टू टू कैंसिल हो जाएगा, तो इससे हमको जो है वो P Q equal to minus one प्राप्त हो जाएगा। ऑप्शन बी जो है वो सही। अब स्टूडेंट्स मैं आज के लेक्चर को यहीं पर समाप्त करता हूं। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो एक लाइक और कमेंट जरूर बनता है और आपको वो करना चाहिए। आप बिना लाइक और कमेंट करे चले जाते हैं और पूरा वीडियो अगर आपने देखा है तो निश्चित रूप से आपको ये करना चाहिए। Thank you.